Welcome to Edulearningpoint. Edu learning point channel में मैं श्रवण कुमार आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों, हमारा आज का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है हिंदी व्याकरण से प्रत्यय। प्रत्यय है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रति प्लस ए, ठीक है। और जैसा कि हमने आपको बताया कि हम आपके लिए एक TRICK लेकर आए हैं, तो वो TRICK देखिए, जो उपसर्ग होता है इसको आप कैसे पहचान लेंगे। उप क्या होता है, देखिए उप और सर्ग, ठीक है। उप क्या होता है, ऊपर। अगर ऊपर किससे होगा वो, जब कोई चीज नीचे होगी, जब कोई नीचे है तभी तो वो ऊपर है, तो ऊपर क्या होगा, तो वो आगे होगा। तो जो शब्द आगे लगे, जो ऊपर है और जो शब्द आगे लगे हैं वो उपसर्ग कहलाते हैं। और जो जैसा कि नाम से ही इसके शुरू हो रहा, पर, पर का उच्चारण ही पीछे से होता है, ठीक है। तो जो शब्द किसी जो शब्द के पीछे लगे वो प्रत्यय कहलाते हैं, ठीक है। ये तो थी हमारी TRICK, ये भी आप याद रखिए। उपसर्ग क्या होगा, जो ऊपर होगा, ठीक है। ऊपर कब होगा, जब वो आगे होगा, ठीक है। जब आगे होगा तो किसी शब्द के आगे जो शब्द लगते हैं वो उपसर्ग। और पर, जैसा कि इसके नाम से ही शुरू है, पर होता है पीछे, जिस किसी शब्द के पीछे लगे वो प्रत्यय। अब इसकी जो व्याकरणिक जो परिभाषा है वो देखिए, जो शब्दांश शब्दों के अंत में जुड़कर नए शब्द का निर्माण करते हैं वे प्रत्यय कहलाते हैं। देखिए दो तरह से बनते हैं, या तो धातु होगी या वो संज्ञा सर्वनाम, इस तरह के वो शब्द आएंगे। तो देखिए जो धातु से लिखकर बनते हैं वो होते लिख प्लस आवट, आवट इसमें प्रत्यय लग गया तो ये शब्द बन गया लिखावट। दूसरा लिख प्लस अक लेखक, ये दोनों क्या हो गए, ये प्रत्यय बन गए। और जो इस जो शब्द निर्माण ये कर रहे हैं, ठीक है। तो आवट इसमें प्रत्यय है। तो नेक्स्ट चलते हैं प्रत्यय के जो भेद है। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, एक कृत और एक तद्धित। देखिए कृत किसे कहते हैं, जो प्रत्यय क्रिया के मूल रूप में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो क्रिया का मूल रूप कौन सा होता है, ये बात आप ध्यान रखिए। तो क्रिया का मूल रूप होता है धातु। जैसे पिछले उसमें पढ़ा था हमने, जो लिख है, जो लिख क्या है वो धातु है, वो पूरा शब्द वहां पर नहीं है, ठीक है। तो इसी तरह से जो लेख है, लेख क्या है वो धातु है, वो धा-, मूल रूप धातु के साथ जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं, वो कृत प्रत्यय कहलाते हैं। और कृत प्रत्यय से जो शब्द बनता है उसे क्या कहते हैं, कृदंत, ठीक है। जो नया शब्द बनता है कृत प्रत्यय लगाने से वो क्या कहलाता है, वो कृदंत कहलाता है। कृदंत दो शब्दों से मिलकर बना है, कृत प्लस अंत। तो इसके कुछ उदाहरण देखिए जिससे जो सभी दोस्त है इसको आसानी से समझ सकेंगे। तो देखिए जो मूल धातु या जो शब्द है, देखिए लड़, जो पूरा शब्द क्या होता है लड़ना, लेकिन यहां पर क्या है जो कृत प्रत्यय में वो सिर्फ हम धातु का प्रयोग करते हैं। देखिए जो लड़, लड़ शब्द है, और इसमें क्या जोड़ दिया प्रत्यय? आ का प्रत्यय जोड़ दिया, तो क्या बन गया जो हमारा जो कृदंत क्या बना, वो बन गया लड़ाका। दूसरा देखिए कम, कम और जो बिक, ये दोनों क्या है? मूल धातु हैं। इसमें ऊ प्रत्यय अगर हम जोड़ देते हैं तो कमाऊ और बिकाऊ, ये दोनों इसके कृदंत बन जाएंगे। ऐसे ही लूट में एरा प्रत्यय जोड़ दिया तो लुटेरा, ठगने वाला, ठीक है, जो दूसरों को लूट लेता है। तो देखिए अगला देखिए, रट प्लस रट और भिड़, ये दोनों धातु हैं, इसमें अगर अंत जोड़ देंगे, ठीक है, तो ये रटंत और दूसरा भिड़ंत, भिड़ांत, ठीक है, ये दोनों शब्द इसमें से बन जाएंगे। अगला देखिए तैर, तैर में अगर आक प्रत्यय हम जोड़ेंगे तो तैराक बन जाएगा, ठीक है, ये बात आप याद रखिए। अगले देखिए कुछ और शब्द हम आपके लिए लेकर आए हैं जो बार बार पूछे जाते हैं। देखिए मिल, मिल है वो धातु है, उसमें आप जोड़ देंगे तो मिलाप, ठीक है, हम किसी से मिलने के लिए जाते हैं तो मिलाप, दोनों का मिलना। ऐसे ही गा और रे, गा अलग शब्द है और रे ये क्या है? मूल धातु है। अगर इसमें अया प्रत्यय जोड़ देंगे, अया प्रत्यय से भी कई बार हमारे जो एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए गवैया और रवैया ये दोनों बन जाएंगे। ऐसे ही थी, या और ओढ़, अगर इसमें ना जोड़ देंगे तो देखिए खाना, पीना और ओढ़ना, ये शब्द बन जाएंगे। अगले जो शब्द हैं वो उठ और उड़ हैं, अगर आन जोड़ देंगे तो उड़ान और उठान बन जाएगा। ऐसे ही कुछ और शब्द हैं चिल्ला और घबरा, इसमें अगर आहट प्रत्यय जोड़ देंगे तो वो चिल्लाहट और घबराहट ये बन जाएंगे। अगला देखिए जो लेख और बैठ, इसमें क्या प्रत्यय जोड़ेंगे तो लेखक और बैठक, ये दोनों हमारे जो शब्द बन जाएंगे। ऐसे ही कुछ है खप, बच, पढ़ और बढ़, इसमें तय और ता अगर हम प्रत्यय जोड़ेंगे तो ये खपत, बचत, पढ़ता और बढ़, ये हमारे शब्द बन जाएंगे। ऐसे ही बोल और हश, ये दोनों मूल धातु हैं, अगर इसमें हम ई प्रत्यय जोड़ेंगे तो ये बोली और हंसी, ये दोनों इसमें से बन जाएंगे। तो देखिए जो अगला प्रत्यय हमारा वो है तद्धित। पहला कौन सा था? कृत, और दूसरा है तद्धित। सिर्फ दो ही प्रत्यय हैं, आप इन्हें आसानी से याद कर सकते हैं, कृत प्लस तद्धित। देखिए तद्धित कैसे बनते हैं? वे प्रत्यय जो धातु को छोड़कर, पहले वाले में क्या थी वो धातु महत्वपूर्ण थी, इसमें धातु को छोड़ दिया गया है। अन्य शब्दों, अन्य शब्द कौन कौन से हो गए? वो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के अंत में प्रयोग किए जाते हैं, वे तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। ठीक है, वैसे जो कृत प्रत्यय से जो शब्द बनते थे वो कृदंत कहलाते हैं, और ऐसे ही जो तद्धित प्रत्यय से जो शब्द बनेंगे वो तद्धितांत कहलाएंगे। ये बात आप याद रखिए। अब देखिए पहले प्रत्यय दिया गया है, फिर शब्द है और फिर उदाहरण।
जैसे आर प्रत्यय है, आर प्रत्यय में अगर लोहा, लोहा क्या है, ये संज्ञा है। सोना, ठीक है, किसी व्यक्ति और वस्तु से स्थान का जो नाम बताए वो क्या, वो संज्ञा। तो ये वस्तु है लोहा और सोना, तो क्या है, ये संज्ञा है। और इसका उदाहरण क्या बनेगा, लोहा में आर प्रत्यय जोड़ेंगे तो लोहार और सुनार। ऐसे ही आई, जो अच्छा है, बुरा है, मीठा है, ये क्या है, ये विशेषण है। याद रखिए, बहुत बड़ी ही गंभीर विषय है ये। अगर एक बार आप समझ गए तो फिर आप कभी भूलने वाले नहीं हैं, और हम आपको इतने प्यार से समझाएंगे कि आप कभी भूल नहीं पाएंगे। तो देखिए, अच्छा, बुरा और मीठा, ये क्या है, विशेषण है, और इसमें आई जोड़ देते हैं प्रत्यय, तो क्या बनेगा ये, अच्छाई, बुराई और मिठाई। ठीक है, मिठाई खाने की चीज होती है, याद रखिए। कार, कार प्रत्यय है, किसमें जोड़ेंगे, कला में और कहानी में, तो क्या बन जाएगा, कलाकार और कहानीकार। अगला देखिए प्रत्यय है शब्द और उदाहरण। आस, अगर आस प्रत्यय है उसमें खट्टा या मीठा अगर शब्द जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, खटास और मिठास। ठीक है, ये हमारे जो स्वाद को बताएगा। अगला देखिए पन, पन शब्द है, ये प्रत्यय है, और इसमें जो शब्द है वो है बालक, लड़का, बच्चा, छोटा और बड़ा। तो क्या बनेंगे, बालकपन, लड़कपन, बचपन, छुटपन और बड़प्पन, ये सभी शब्द इसमें से बन जाएंगे। ऐसे ही ता प्रत्यय है, ये कई बार पूछा जाता है, जो ता प्रत्यय है, ता, इला और आ, ये बात आप याद रखिए। और मानव और दास, अगर इसमें शब्द जोड़ेंगे तो मानवता और दासता। ऐसे ही जो इला है, गर्व, जहर, पत्थर, रंग और सुर, ये अगर शब्द इसमें जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, गर्वीला, जहरीला, पथरीला, रंगीला और सुरीला। सारे में इला प्रत्यय आ गया है और इनके जो रंग ढंग है वो भी यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है। तो ध्यान दीजिए, आ प्रत्यय है, अगर छात्र, शिष्य, भूख और प्यार, इन सभी में आ जोड़ेंगे तो इसका जो ध्यान देखिए ज़्यादातर ये स्त्रीलिंग बन गए हैं। ठीक है, छात्र में आ जोड़ा तो छात्रा होगी, लड़की के लिए प्रयोग किया जाता है। शिष्य में आ जोड़ दिया तो शिष्या हो गया। ऐसे ही भूख में भूखा और प्यार प्यारा, ये सभी आ प्रत्यय से बनते हैं। तो देखिए अगले कुछ और प्रत्यय हम आपके लिए लेकर आए हैं जो बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, ज़्यादा टेंस होने की आपको ज़रूरत नहीं है। हम जो श्रवण कुमार हैं, आप सभी को पढ़ाने वाले हैं, हम आपको इतने प्यार से पढ़ाएंगे, ध्यान दीजिए। जो ई है, ई प्रत्यय में जब हम धन, लोभ और क्रोध, ठीक है, काम वासनाएं हैं ये, इनका हम प्रयोग करते हैं, जो जितने भी विकार मनुष्य के होते हैं, अगर इसमें ई प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा ये, धनी, लोभी और क्रोधी। ऐसे ही ईय, दया और अनुकरण, ठीक है, ईय प्रत्यय में जब हम दया और अनुकरण जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा ये, दयनीय और अनुकरणीय।
ऐसे ही लू, दया और कृपा शब्द में लू जोड़ेंगे प्रत्यय तो दयालु और कृपालु बन जाएगा। आहट, आहट जो प्रत्यय है उसमें चिकना और गर्म, ये दोनों शब्द हम जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? चिकनाहट और गर्माहट। ऐसे ही पा है, पा में जो बूढ़ा और अपना, इसमें पा प्रत्यय जोड़ेंगे तो बुढ़ापा और अपना पा। ठीक है, मुझ, तुम और आप, इसमें सा प्रत्यय जोड़ेंगे तो मुझसा, तुमसा और आपसा। और वा, ये प्रत्यय तो आप जो जितने भी जो हमारे जो विद्वान साथी वो अगर मैथमेटिकल कैलकुलेशन वो लिखते हैं, ठीक है, हिंदी भाषा में, ठीक है, जो शब्दों में जो लिखे जाते हैं तो उनमें आपको पता होगा कि वहाँ प्रत्यय जुड़ा होता है। ठीक है, जैसे नौवां, आठवां और दसवां। ऐसे ही वान है, ये गुणों को बताता है, गुणवान और दयावान, वान प्रत्यय में जुड़ा हुआ है। तो सभी दोस्तों ने जो ये प्रत्यय का अध्ययन किया है, तो अब इसके कुछ क्वेश्चन लेकर आए हैं, देखते हैं आप सभी को कितना इसमें से मालूम है। अगर आप हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके और आपको सभी व्याकरणिक संरचनाओं के साथ साथ विभिन्न एग्जाम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी हमारे चैनल की आपको प्राप्त हो सके। तो देखिए प्रत्यय किसे कहते हैं, तो हमारा जो राइट आंसर होगा, अभी तक आपने सुना है तो देखिए ट्रिक भी हमने आपको बताई थी। तो जो प्रे, प्रे क्या आता है इसमें, पे, तो अगर ये कहाँ जाएगा, ये पीछे चला जाएगा। ठीक है, जो शब्दों के अंत में जुड़ते हैं, तो ख ऑप्शन हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो अगला देखिए, प्रत्यय के कितने भेद हैं, कितने भेद हैं, तो अब आपने इसका अध्ययन किया है तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि इसका जो ग है वो राइट आंसर है। दो हैं, पहला है कृत, दूसरा है तद्धित, दो प्रत्यय के भेद हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रत्यय के कितने भेद हैं और कौन, यहाँ पर पूछा गया कि कौन से भेद हैं। ठीक है, तो वो प्रत्यय के दो भेद हैं, कौन कौन से हैं, तो ख हमारा जो होगा राइट आंसर होगा, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उपसर्ग और प्रत्यय में क्या अंतर है। उप क्या हो गया ये, पहले आप जैसे हमने आपको ट्रिक बताई थी, उप क्या होता है, उप होता ऊपर, ऊपर कब होगा, जब किसी से आगे होगा, और पर, पर क्या क्या होगा, किसी के पीछे होगा। ठीक है, दोनों में से एक को याद कर लीजिए, आप कभी इसको भूल नहीं पाएंगे। देखिए जो इसका जो राइट आंसर होगा, उपसर्ग शब्दों के आदि में आते हैं और प्रत्यय अंत में आते हैं। ठीक है, इसका जो राइट आंसर वो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर के है। और आदि क्या होता है ये बात भी आप याद रखिए, आदि होता है किसी भी चीज की शुरुआत होना। ठीक है, किसी भी चीज के शुरू में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ख, इसमें नए प्रत्यय का इसमें प्रयोग किया गया है। ठीक है, उड़ान शब्द में उड़ ये धातु है और आन इसमें नए इसमें प्रत्यय है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एरा, एरा प्रत्यय का प्रयोग किस शब्द में किया गया है? ये देखिए, तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा गे सपेरा। ठीक है, सांप प्लस एरा। ठीक है, एरा इसमें धातु का प्रयोग किया गया है, तो राइट आंसर है गे सपेरा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? ठीक है, तो जो राइट आंसर है हमारा वो है ऑप्शन नंबर थ्री गे मिठाई। ठीक है, मिठाई शब्द में प्रत्यय का प्रयोग किया गया है और आई प्रत्यय का इसमें प्रयोग है। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का प्रयोग किया गया? अभी तक आपने इसमें देखा था कि या तो उपसर्ग का प्रयोग था या प्रत्यय का प्रयोग था, लेकिन इसमें दोनों का प्रयोग किया गया है। तो हमारा देखिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर के, अपमानित। ठीक है, जिसमें क्या है देखिए, अपमानित जो शब्द में अप, ठीक है, प्रत्यय का प्रयोग किया गया और इत, अप इसमें उपसर्ग है, ठीक है, और इत इसमें प्रत्यय है, और मान क्या है इसमें जो शब्द है, मूल शब्द क्या है वो मान है, और अप क्या है वो उपसर्ग है, और इत प्रत्यय है। ये बात आप याद रखिए। तो आप सभी जो दोस्त हैं उनको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे और दोस्तों को भी ये वीडियो समय से मिल सके और उनका भी भला हो सके। तो चलिए, धन्यवाद।